आप सभी को नमस्ते। क्लास नाइन्थ की फिजिक्स में जो चैप्टर मोशन हमने शुरू किया था, ये उसका चौथा लेक्चर है। शुरुआती तीन लेक्चर्स में आपने मोशन को समझा। सबसे पहले uniform motion, non uniform motion, distance, displacement, इन सारी चीज़ों पर हम चर्चा कर चुके हैं। पिछले लेक्चर में हमने rate of change of velocity को भी देखा, मतलब एक्सेलरेशन को देखा। एक तरह से आप समझें मोशन से रिलेटेड लगभग लगभग सारी फिजिकल क्वांटिटी से आप इंट्रोड्यूस हो चुके हैं, मतलब चाहे डिस्टेंस हो, डिस्प्लेसमेंट हो, स्पीड हो, वेलोसिटी हो, एक्सेलरेशन हो, रिटार्डेशन हो, इन तमाम फिजिकल क्वांटिटीज़ को अब आप अच्छे से जानते हैं। आज का हमारा जो टॉपिक है वो सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, Graphical Representation Of Motion, यानी graphs के माध्यम से हम मोशन को स्टडी करेंगे, ठीक है। हम अपने मोशन के नेचर को देखेंगे, एक न्यूमेरिकल भी यहाँ पर करेंगे। उस न्यूमेरिकल को देखने के बाद आपके इस लेवल के नाइन्थ क्लास के लेवल पर सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे ग्राफ से रिलेटेड, ठीक है। सबसे पहली चीज़ हम यहाँ पर ग्राफ बना बना करके देखेंगे कि ये ग्राफ जो है वो किस तरह के मोशन को रिप्रेजेंट कर रहा है। यहाँ सबसे पहले हमारे पास Distance Time Graph है। Distance Time Graph कहने से मतलब ये है कि हम जो ग्राफ प्लॉट करेंगे उसकी एक एक्सिस पर डिस्टेंस होगा और एक पे टाइम होगा, ठीक है। सबसे पहले आप देखें, ये यहाँ पर डिस्टेंस है जो कि मीटर में मेज़र की जा रही है। एक्स एक्सिस पर हमने टी टाइम को प्लॉट किया जो कि सेकंड में मेज़र किया जा रहा है। अगर मान लीजिए हम यहाँ पर लिखें वन टू थ्री फोर या टू फोर सिक्स इस तरह से, ठीक है। और हम एक ग्राफ, ये एक्सिस प्लॉट हो गई। अब हम एक ग्राफ खींचें इस तरह का, ऐसे। तो इस ग्राफ का क्या मतलब है, और थोड़ा डार्क कर देते हैं, ठीक है। एक ऐसे स्ट्रेट लाइन अगर हम खींच दें जो कि पैरेलल है एक्स एक्सिस के, जहां पर टाइम टी है, तो ये ग्राफ आपको क्या दर्शा रहा है, आपको क्या लगता है कि समय जो है वो बढ़ता जा रहा है। देखिए ये बढ़ता जा रहा है समय, लेकिन जो पार्टिकल है, सबसे पहले तो ग्राफ किसको रिप्रेजेंट करेगा, पार्टिकल को करेगा। चार मीटर पे है वो, ओरिजिन से चार मीटर दूर है, कब? जब एक सेकंड टाइम था, है ना, चार मीटर पे था। दो सेकंड टाइम बीता तो भी वो चार मीटर पे ही है, तीन सेकंड तो भी, चार सेकंड तो भी, मतलब समय तो चल रहा है, समय तो रुकेगा नहीं भाई किसी के लिए भी, समय चलता जा रहा है, लेकिन वो पार्टिकल ओरिजिन से चार मीटर की दूरी पर ही स्थित है। मतलब आप क्या कहेंगे कि वो पार्टिकल मूव नहीं कर रहा, एट रेस्ट। भाई इस ग्राफ से आप क्या समझते हैं? आपको एग्जाम में ग्राफ दे दिया जाएगा और अगर पूछ लिया जाता है कि ये ग्राफ जो है पार्टिकल के किस तरह के मोशन को दर्शाता है या फिर क्या दर्शाता है, तो आप कहेंगे भाई पार्टिकल जो है रेस्ट में है, समय बीत रहा है लेकिन पार्टिकल बढ़ ही नहीं रहा है, चार मीटर पे है। ठीक, ये तो हुआ एक, किसमें, Distance Time Graph में। अब हम आ जाते हैं दूसरे पे। फिर यहाँ पर डिस्टेंस मीटर में, टाइम टी सेकेंड में, यहाँ पर, ठीक, प्लॉट कर लें, one two three four two four six. ठीक, अब अगर हम ग्राफ को दिखाएं कुछ इस तरह कि जब एक सेकंड बीता तो दो मीटर, दो मीटर डिस्टेंस उसने ट्रेवल की, टोटल दो सेकंड बीते तो उसने चार मीटर डिस्टेंस ट्रेवल कर ली, यहाँ पर आ गया पार्टिकल। समझ पा रहे हैं ना ये पॉइंट कैसे बढ़ रहा है, ये ये समझना सबसे ज़रूरी है। एक सेकंड बीता तो यहाँ आया दो मीटर पे, दो सेकंड बीता तो चार मीटर पे आ गया, तीन सेकंड बीता तो ये यहाँ छः मीटर पे आ गया, इस तरह से। ठीक, अब अगर आप पॉइंट्स को मिलाते हुए ग्राफ एक खींचें तो आप पाएंगे कि ये एक ऐसी स्ट्रेट लाइन है। ठीक, आगे आप इस लाइन के भी बारे में अच्छे से पढ़ेंगे तो आप देखें कि समय के साथ साथ लगातार ये बढ़ रहा है, है ना। डिस्टेंस जो है वो दो मीटर दो मीटर हर सेकंड दो मीटर बढ़ रही है। इससे हमें क्या पता चला, एक सेकंड बीता दो मीटर, दो सेकंड बीता चार मीटर, तीन सेकंड तो छः मीटर। हम्म, तो हमें वेलोसिटी दिख पा रही है क्या? हाँ बिल्कुल दिख पा। हम ये देख रहे हैं कि जो डिस्टेंस में चेंज आ रहा है वो पर सेकंड दो मीटर का आ रहा है, यही तो वेलोसिटी है, यही स्पीड है। तो हम यहां से क्या निकाल सकते हैं कि v इक्वल टू दिया हुआ है टू मीटर पर सेकेंड। निकाल पाए हम ऑब्जर्वेशन से। आप देखें, अब यहीं से हम एक फॉर्मूले को भी देख सकते हैं, अगर आप फॉर्मूले से समझना चाहें तो यहां पर देखें आप, इस जगह पर है पार्टिकल और एक सेकंड पहले वो यहां था। अगर हम इसको S1 कह दें और इस पोजीशन को S2, एस वन जब था तो समय था टी वन, और जब वो एस टू पे पहुंचा, यहां पहुंचा तो टाइम था टी टू। हाँ, तो वेलोसिटी का फॉर्मूला हम जानते हैं क्या होता है, change in distance upon change in time. तो हो जाएगा S two minus S one upon T two minus T one. भाई इस फॉर्मूले को आप जानते होंगे अच्छे से। देखें एस टू हमारा यहाँ पर क्या है, फोर है, एस वन क्या है, टू है, तो four minus two upon T two क्या है, टू, टी वन क्या है, वन, तो two minus one one, four minus two two और टू माइनस वन वन, तो ये हो गया टू मीटर पर सेकेंड। ये क्या आ गई, वेलोसिटी आ गई। ठीक, मतलब ग्राफ से भी आप निकाल पा रहे हैं। बात समझ में आ रही है ना? ठीक। अच्छा, एक चीज और, एक पॉइंट यहां रह गया। ये जो ग्राफ दर्शा रहा है वो क्या दर्शा रहा है कि एक कांस्टेंट वेलोसिटी से वो चल रहा है। टू मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी है तो पार्टिकल की पूरे टाइम टू मीटर पर सेकंड की ही वेलोसिटी है, एक कांस्टेंट वैल्यू दर्शा रहा है। इसको हम कहेंगे यूनिफॉर्म मोशन। ठीक है, इसको याद रखिएगा। यहां पर क्या है, वेलोसिटी क्या है, कांस्टेंट है। ठीक, बात समझ में आ रही होगी। अच्छा, अब अगला केस देख लेते हैं। ये दो हो गया, अभी खत्म नहीं हुआ Distance Time Graph, अभी और समझें। देखो ग्राफ से जितना ज्यादा ग्राफ खींचने की खूब आदत बनाओ, खूब ग्राफ खींचो, न्यूज़पेपर पे खींचो। अगर तुम्हें ये कष्ट होता है कि मेरा पेज थोड़ा वो होगा तो न्यूज़पेपर पे ही खींचो, गलत सही जो भी खींचोगे खींचोगे तो समझ में आएगा। यहाँ पर फिर डिस्टेंस मीटर में मेजर हो रही है, टाइम टी सेकंड में मेजर हो रहा है। यहाँ पर ये ओरिजिन है, जीरो कॉमा जीरो पॉइंट है। ठीक, one two three four five six seven eight, two three five six seven eight, ठीक हो गई बात, टू फोर सिक्स एट टेन। ठीक है, अच्छा अब देख लेते हैं। मान लो हमारे पास डाटा दिया हुआ है एस इन मीटर और साथ में टी इन सेकेंड। ठीक, क्या दिया हुआ है कि जब एक, जब जीरो था तो पार्टिकल ओरिजिन पे जीरो था, कोई डिस्टेंस नहीं। एक सेकंड बीता तो दो मीटर, दो सेकंड बीता तो चार, तीसरे सेकंड में क्या हुआ, तीसरे सेकंड में क्या हुआ, आठ, अ, आठ हो गया। ठीक, चौथे सेकंड में मान लो चौदह हो गया, चौदह मीटर, ठीक। तो अब आप ग्राफ बनाने की कोशिश करें तो हमारे पास पॉइंट्स क्या क्या हैं, ज़ीरो कॉमा ज़ीरो एक पॉइंट है भाई, हमारा एक्स एक्सिस यहाँ है टी, तो टी कॉमा एस इस तरह से हम प्लॉट करेंगे। आप जानते होंगे पहले से ही ग्राफ को किस तरह प्लॉट किया जाता है। एक्स एक्सिस में हमारा टी है तो पहले यहाँ टी होगा, एस वाई एक्सिस में है तो टी कॉमा एस इस तरह पॉइंट्स बनाएंगे। अब यहाँ से देखते जाइए, टी कॉमा एस तो ज़ीरो कॉमा ज़ीरो एक पॉइंट होगा, टी कॉमा एस तो वन कॉमा टू एक पॉइंट होगा, ठीक, टू कॉमा फोर एक पॉइंट होगा, थ्री कॉमा एट एक पॉइंट होगा, फोर कॉमा फोर्टीन एक पॉइंट होगा, ठीक। अगर हमें इतना ही डाटा दिया हो तो हम ग्राफ कैसे बना लेंगे, देखिए ज़ीरो कॉमा ज़ीरो यहाँ पर होगा, वन कॉमा टू कहाँ होगा, वन कॉमा टू यहाँ होगा, ठीक है, two comma four, two four यहाँ होगा, थ्री कॉमा एट, थ्री और एट यहाँ इस जगह होगा, ठीक है, फोर कॉमा फोर्टीन। अब देखो ये यहाँ जगह नहीं है मेरे पास, अगर हम इसको मिटा दें क्योंकि देखो समझना जरूरी है, यहाँ हमारे लिखे रहने से कुछ नहीं ऐसा होगा, ठीक है, इतने में हो जाएगा मेरे लगता है। तो ये ऐसे मीटर में थोड़ा सा देखो वीडियो लंबा होगा लेकिन तुमको जानकारी भी मिलेगी, तो उससे मत घबराओ, ठीक है। ये फोर्टीन यहाँ हो गया, ठीक। अच्छा हाँ, फोर सेकंड पे ये फोर्टीन पे पहुंच गया। इस तरह से ये पॉइंट बन गए। अब अगर आप ग्राफ खींचें तो ये जीरो कॉमा जीरो से आएगा, देखो किस तरह का ग्राफ बन रहा है, डार्क करें देखो, ठीक। अब आप क्या देख रहे हो, वहां कैसा था ग्राफ जब हम कह रहे थे यूनिफॉर्म वेलोसिटी, तो इस तरह का ग्राफ था, सीधी एक स्ट्रेट लाइन थी। लेकिन यहां आप क्या देख रहे हैं, इंक्रीज हो रहा है, उठ रहा है, ठीक है। किस तरह का शेप आ रहा है, ये उठ रहा है, तो इंक्रीज हो रहा है, यानी वेलोसिटी में इंक्रीज हुआ। आप देखें जीरो कॉमा जीरो था, वन सेकंड में टू, टू सेकंड में फोर, यहां तक क्या टू मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी दिख रही थी, लेकिन तीसरा सेकंड जैसे ही बीता तो क्या हुआ, फोर से सीधा एट, फोर मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी हो गई। हम्म, यहां से देखो ये, ये यहां तक चार तक देखो ये यहाँ तक ऐसे स्ट्रेट लाइन है, यहाँ से फिर ये बढ़ गया, देखे दिखा। तो ये चीज़ें भी आप सीखें। अच्छा, ये stgraph है। फिर हम वेलोसिटी निकाल सकते हैं, कोई भी दो पॉइंट ले लें हम, जैसे ये एक पॉइंट ले लिया, हाँ, और दूसरा कौन सा लें, मान लो ये ले लो, ठीक। तो ये क्या हो गया एस टू, ये क्या हो गया एस वन। एट मीटर पे जब पार्टिकल था तो उस समय समय क्या था, तीन सेकंड बीत चुका था, ठीक है। तो ये क्या हो गया टी वन। फोर्टीन पर जब पहुंचा तो टाइम क्या था, फोर सेकंड, यानी ये हो गया टी टू, टी टू, ठीक है। हम क्या जानते हैं, S two minus S one upon T two minus T one. S two क्या है हमारा फोर्टीन, फोर्टीन माइनस एट कर लेंगे upon T two four minus three, ठीक है। ये कितना हो जाएगा सिक्स अपॉन ये वन मीटर पर सेकेंड। तो वेलोसिटी क्या आ गई सिक्स मीटर पर सेकेंड। वहीं दूसरा कहीं और देखो, हाँ, अगर हम इसको हटा दें, अब इसको एस टू कर दें और इसको यहाँ फोर वाले को एस वन कर दें, हम्म, तो टाइम देखो इसके करस्पॉन्डेंस क्या हो जाएगा, फोर के लिए टू हो जाएगा T one, S two eight पे क्या है टाइम, ये टी टू, हाँ। अब देखो वेलोसिटी क्या आएगी, S two minus S one यानी एट माइनस फोर, फोर आ गया और upon one, three minus two one हो जाएगा मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ velocity four metre per second है, यहाँ velocity six metre per second है। हाँ, वेलोसिटी हम दोनों जिस भी पॉइंट की चाहे निकाल लिए, लेकिन अलग अलग आई। तो यहाँ पर वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है, ग्राफ देख के भी समझ में आ रहा है, देखो यहाँ इंक्रीज हो रहा है तो समय के साथ वेलोसिटी बढ़ती भी जा रही है, मतलब वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है। हाँ, बात समझ में आ रही होगी। अब एक और ग्राफ लेते हैं इसी में, ठीक है। अब हम यहाँ पर वो स्केलिंग नहीं कर रहे हैं, देखें आप, अगर हम कोई कर्व खींचें इस तरह का और डार्क खींच देते हैं, दिखे इस तरह का, ठीक है भाई। ये वो कर्व हो सकता है, आप उससे मत घबराइए कि आपको थोड़ा अलग लग रहा है या अजीब लग रहा है, बिल्कुल हो सकता है। आप देखें यहाँ पर आप क्या पाएंगे, कि इस जगह देखो, इस टाइम टी पर, हाँ, ये पार्टिकल जो है इस जगह भी है, मतलब यहाँ पे इस जगह भी है और इस जगह भी है, तीन तीन जगह है वो एक ही समय में। क्या पॉसिबल है क्या एक ही समय में कोई पार्टिकल तीन जगह हो, तीन अलग अलग जगह हो, क्या पॉसिबल है क्या? नहीं पॉसिबल है। तो ये ग्राफ पॉसिबल नहीं है। ठीक, ये भी समझें कि कौन सा ग्राफ पॉसिबल ही नहीं है, इसको भी आप समझें। ठीक है, अब चलते हैं आगे। भाई एक समय में कोई तीन चार जगह नहीं ना हो सकता। अगर हम इस समय इस कमरे में हैं तो हम इसी कमरे में हैं और कहीं तो है नहीं। अब आप देखें अगला, तो ये आपका Distance Time Graph था। उस Distance Time Graph से आप वेलोसिटी निकाल पा रहे थे। हाँ, कैसे? हम जानते हैं v equal to S two minus S one upon T two minus T one. Graph में देख ले रहे थे, निकाल ले रहे थे। क्या इसमें कठिन है भाई, कुछ कठिन है क्या? ग्राफ आपको दिया रहेगा। आगे चलते हैं, अगला है आपका topic Velocity Time Graph. Velocity Time Graph में आप सबसे पहला देखें, अब यहाँ पर v पे वेलोसिटी आ जाएगी जो कि मेजर होगी मीटर पर सेकंड में, और टाइम यहीं रहेगा, टाइम t second में मेजर होगा। ठीक है, अच्छा अब देखें, अगर हम कहें वन टू, स्केलिंग नहीं करते हैं, ठीक है, आप शेप से समझते जाइए, अब आप लोग समझदार हैं भाई। अगर हम ऐसा स्ट्रेट लाइन एकदम खींच दें जैसा हमने वहां खींचा था, अब ध्यान देना, अब ध्यान देना, जब, जब Distance Time Graph खींचा था तो कहा, इस तरह के ग्राफ में कहा था कि पार्टिकल जो है वो रेस्ट में है, लेकिन, लेकिन जब Velocity Time Graph हम खींच रहे हैं और ए-, इसी तरह का सेम स्ट्रेट लाइन एकदम खींच दे रहे हैं एक्स एक्सिस के पैरेलल, तो आप देखें कि यहाँ पर वेलोसिटी की एक वैल्यू है। हम्म, इसका मतलब ये कांस्टेंट वेलोसिटी का ग्राफ है। ठीक है, किसमें? Velocity Time Graph में जब कांस्टेंट वेलोसिटी का ग्राफ खींचना होगा तो यूं आप एक्स एक्सिस के पैरेलल एक स्ट्रेट लाइन खींच देंगे। वहां क्या था Distance Time Graph में, जल्दी से समझते हैं, टी इन सेकेंड, S distance in metre. वहाँ क्या था, जब हमें कांस्टेंट वेलोसिटी खींचनी थी इस तरह की स्ट्रेट लाइन थी। हाँ, यहाँ क्या है, वेलोसिटी और टाइम में ऐसे सीधी खींची, क्योंकि ये एक वेलोसिटी की वैल्यू बता रही है, है ना। क्या यहाँ एक्सेलरेशन है? नहीं, एक्सेलरेशन नहीं है। कैसे निकालेंगे देख लें आप। एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होगा, v two minus v one upon t two minus t one होगा। अब आप देखें, अगर इसको टी वन कह लें, इसको टी टू कह लें, तो आपके we one और we to दोनों की वैल्यू सेम है, तो भाई जब सेम क्वांटिटीज घटेंगी तो जीरो हो जाएगा, यानी एक्सेलरेशन यहाँ पर जीरो है, एक्सेलरेशन जीरो है। और एक्सेलरेशन जीरो होने का मतलब क्या है, ये पिछले लेक्चर में हमने आपको बताया कि वेलोसिटी कांस्टेंट है। सारी चीजें मिक्स करते चलिए तो चीजें और क्लियर होंगी, कभी कोई किसी प्रकार का कंफ्यूजन नहीं होगा आपको। आगे चलते हैं और एक ग्राफ देखते हैं वेलोसिटी टाइम का ही। हाँ देखें, अब अगर हम यूँ स्ट्रेट लाइन ऐसे खींच दें तो आप क्या देखेंगे, यहाँ पर वेलोसिटी बढ़ रही है सेम रेट से। अब हम वैल्यूज नहीं लिख रहे हैं, ठीक है, पिछले से आप समझ पा रहे होंगे। तो आप यहाँ पर देखें कि लगातार जो है वो जैसे वहाँ था वैसे ही इंक्रीज वो है, एक कांस्टेंट है, यानी एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा। एक्सेलरेशन होगा लेकिन एक को-, कोई कांस्टेंट वैल्यू होगी। हम्म, चाहे तो आप ले लें, अगर ना बहुत समझ में आप दिक्कत हो रही हो कुछ तो आप वैल्यूज ले लें, ज़्यादा अच्छा रहेगा भाई। ले लें भाई, one two three four five two four six six eight ten, ठीक है, ओ सॉरी, ये वेलोसिटी इन मीटर पर सेकंड, ठीक है। देखें अगर हम कहें कि एक सेकंड में वो दो मीटर, अरे दो मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी थी, दो सेकंड बीता तो चार मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी हो गई, तीन सेकंड बीता तो छः मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी हो गई।
है ना, यानी हर सेकंड दो मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी इंक्रीज कर रही है। तो भाई ये कांस्टेंट है ना, ये कुछ लगता है गड़बड़ हो गया, चलिए ठीक है। तो यहाँ पर क्या इंक्रीज एक कांस्टेंट है, इंक्रीज जो हो रहा है वो नहीं बदल रहा है, मतलब ए कोई कांस्टेंट वैल्यू है जो कि है टू मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। क्यों? क्योंकि हम देख पा रहे हैं कि हर सेकंड दो मीटर पर सेकंड का इंक्रीज हो रहा है। क्या मतलब हुआ, दो मीटर पर सेकंड हर सेकंड, तो ये हो गया टू मीटर पर सेकंड स्क्वायर, यही ना एक्सेलरेशन, यही तो हुआ। हाँ ठीक है, अब आप आगे देखें, माने ये यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का है, ये यहाँ पर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, ठीक हो गई बात। अच्छा, अब एक और Velocity Time Graph देख लेते हैं, इसको मिटाना पड़ेगा। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक, time t in second, velocity v in metre per second, correct. Two four six eight ten twelve और फोर्टीन। अब आप देखें, हम यहाँ पर v मीटर पर सेकंड में और टाइम t सेकंड में प्लॉट करते जा रहे हैं। ज़ीरो ज़ीरो सेकंड पे एक सेकंड बीता तो दो थी, दो सेकंड बाद देखा तो चार थी, तीन सेकंड में आठ, चार में चौदह, सेम उसी तरह है देखो, है ना। टी कॉमा वी, अब की कैसे प्लॉट करेंगे, टी कॉमा वी, तो ज़ीरो कॉमा ज़ीरो यहाँ हुआ, दूसरा क्या है वन कॉमा टू यहाँ होगा, यहाँ होगा, फिर क्या है टू कॉमा फोर यहाँ होगा, थ्री कॉमा एट यहाँ होगा, फोर कॉमा फोर्टीन यहाँ होगा, ठीक है। अब आप ग्राफ खींचें, देखें आप, ये यहाँ से ये, ये, ये इंक्रीज हुआ, हाँ, यानी एक्सेलरेशन वेरिएबल है, बदल रहा है। अब आप निकाल लें एक्सेलरेशन, अगर आप निकालना चाहें तो v two minus v one upon t two minus T one, v की कोई दो वैल्यू लेकर के आप चेक कर लें। जैसे यहाँ आठ पर ले लें और ये फोर्टीन, ये हो गया वी वन, ये हो गया वी टू, तो V two minus V one, fourteen minus eight कर लेंगे अपॉन एट मीटर पर सेकंड। जब वेलोसिटी थी तो टोटल टाइम कितना था, थ्री, और जब फोर्टीन मीटर पर सेकंड थी तब क्या था, फोर, तो फोर माइनस थ्री तो कितना आ गया, सिक्स मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये एक्सेलरेशन हुआ। लेकिन अगर आप इसको we to कर लें और इसको वी वन कर लें, हम्म, तब क्या आ जाएगा देखें आप, तब एक्सेलरेशन क्या है, eight, eight minus four minus four, eight के समय टाइम क्या था, थ्री, फोर के समय टाइम क्या है, टू, तो four, four metre per second square. देखें आप, यहाँ सिक्स आ रहा है, यहाँ फोर आ रहा है, यानी एक्सेलरेशन बदल रहा है, ठीक है, नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का को-, अ, केस है ये। अब एक देख लेते हैं रिटार्डेशन का भी। तो एक बार आप खुद सोचें रिटार्डेशन के लिए vtgraph, velocity time graph कैसे खिंचाएगा, खुद सोचें एक बार, वीडियो को पॉज करें, एक बार खुद ट्राई करें तो बहुत अच्छा होगा, बहुत अच्छा होगा। आप गलत सही जो भी खींचेंगे कोई उसमें दिक्कत नहीं है, हम कैमरे से बाहर आके आपको कुछ नहीं कह सकते, ठीक। देखें आप, अगर हम इस तरह का कर्व खींचें ऐसा कुछ, तो आप यहाँ देखें टाइम यहाँ है तो v की वैल्यू ऊपर है, फिर टाइम बढ़ा यहाँ पहुँचा तो v की वैल्यू नीचे आ गई, टाइम बढ़ा यहाँ पहुँचा, क्योंकि टाइम तो चलता रहेगा भाई, रुकेगा तो है नहीं, तो उसने देखा तो अरे v तो अब और नीचे आ गया, यहाँ आ गया, यानी लगातार v जो है वो नीचे आ रहा है, वेलोसिटी घटती चली जा रही है। वेलोसिटी घटने का मतलब क्या है, आप गाड़ी में ब्रेक लगाते जा रहे हैं, ब्रेक लगा रहे हैं मतलब रिटार्डेशन हो रहा है। तो लिख लें, ये रिटार्डेशन का केस हो गया, ठीक। अब आगे समझते हैं। तो ये आपने देखा, क्या चीजें देखी, v के लिए था S two minus S one, देखो यही फॉर्मूला तुम्हारा न्यूमेरिकल सॉल्व कर, सॉल्व करते समय भी है, हाँ, और यही फॉर्मूला तुम्हारा ग्राफ के समय भी आ रहा है, समझ रहे हो, हो गई बात साफ। अच्छा, अब ये जो vtgraph है ना, अगर इसके किसी एक रीजन का तुम एरिया निकाल लो, हाँ एरिया निकाल लो, तो जानते हो क्या आएगा, डिस्प्लेसमेंट आ जाएगा। दो पॉइंट्स लेकर के जब निकाल रहे थे फॉर्मूले से, हाँ, तो एक्सेलरेशन आया vtgraph में। इसके अंडर का एरिया निकाल लोगे तो एक स्टेप पीछे डिस्टेंस आ जाएगा। हाँ, कैसे देखें आप समझें भाई, एरिया क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ। तो अगर आप लेंथ इसको मान लें, ब्रेथ इसको मान लें, लेंथ और ब्रेथ इसको मान लें, तो निकल जाएगा v इंटू टी करते जाइए। नहीं समझे, देखो v equal to S upon T है, ठीक, तो s equal to क्या होगा, v t, v length की तरह, t breadth की तरह, आ गया s equal to V T. इसके अंडर का एरिया होगा तो वो डिस्टेंस निकाल देगा। अब भी एक न्यूमेरिकल जो है, ये वीडियो तो हमें लगता है लंबा हो जाएगा, इसी के पीछे पीछे एक वीडियो आ रहा है, उसमें हम न्यूमेरिकल एक करा देंगे, आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। ये वीडियो लंबा ना हो इसलिए उसको दूसरे वीडियो में डाल रहे हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अभी अगले ही लेक्चर में, तब तक आप चाहें तो रिवाइज कर लें, थोड़ी चीज़ें पढ़ लें और बुक पढ़ें। फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में, फिर कुछ नया सीखेंगे, कुछ नया जानेंगे। तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।